गाड़ी घर के बाहर आकर रुकी थी। सारे रास्ते में रूही ने एक दो बार गाजियान से बात करने की कोशिश की थी, लेकिन आगे से गाजियान के चेहरे पर नो लिफ्ट का टैग लगा ही मिला था, जबकि वो दिलावर के साथ हल्की फुल्की बातचीत कर रहा था। हैदर ने भी बात करना मुनासिब न समझा। गाड़ी के रुकते ही सब गाड़ी से उतरे। गाजियान ने मुलाजिम को इशारा किया तो वो जल्दी से इनका सामान गाड़ी से निकालने लगा। दिलावर और हैदर अंदर की जानिब बढ़े। गाजियान भी इनके पीछे अंदर जाने लगा। जब पीछे से इसे रूही की आवाज़ आई तो ना चाहते हुए भी इसके कदम रुके। आप समझते क्या हैं खुद को? कहीं के वज़ीर आला हैं जो इतनी अकड़ है? कब से आपसे बात करने की कोशिश कर रही हूँ, मजाल है आपने मेरी एक भी बात का जवाब दिया हो, जबकि डैड की तो सारी बातों का जवाब दे रही थी। रूही का खुद को यूं नज़रअंदाज करना अच्छा न लगा। वो तो यहाँ सबसे प्यार वसूलने आई थी, जिसके लिए वो बरसों तरसी थी। मुझे तुम्हारे साथ बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं, और ये अपनी तेज़ चलती ज़बान को थोड़ा काबू में रखा करो। गाजियान को इसका अंदाज़ हरगिज़ अच्छा न लगा। ऊपर से इसकी ड्रेसिंग इसके गुस्से की बड़ी वजह थी, हालांकि इसकी ड्रेसिंग ज़्यादा ओवर भी नहीं थी। और सबसे अहम और ज़रूरी बात, हमारे घर की लड़कियां ऐसी बेहुदा ड्रेसिंग नहीं करती, इसलिए ज़बान चलाने से ज़्यादा अपनी अकल इस्तेमाल किया करो। गाजियान एक नज़र इसके वजूद पर डाले वहाँ से चला गया, जबकि पीछे रूही पीछो ताब खाती रह गई। अकड़ू खड़ूस, क्या प्रॉब्लम है मेरी ड्रेसिंग में? डैड तो कह रहे थे मैं बहुत प्यारी लग रही हूँ और देखना बाकी सबको भी बहुत अच्छी लगूंगी। और डैड कहते हैं ना, जो खुद अच्छा नहीं होता इसे कोई अच्छा नहीं लगता, इनका भी यही हिसाब है। रूही अपने दिल को दिलासा देती अंदर की जानिब चल दी। हवेली में इनका इस्तकबाल बहुत शानदार किया गया था। आगा जान अपने बेटे और बच्चों के इतने बरसों बाद अपने सामने देखकर बहुत खुश थे, जबकि हैदर मिलने के फ़ौरन बाद थकावट का बहाना बनाता अपने कमरे में चला गया था और रूही नेहा और आगा जान के साथ बातों में मसरूफ़ थी। अपनी बेटी को इतना खुश देखकर दिलावर का दिल पुरसुकून हुआ था। कुछ ही देर में नेहा की इससे अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। रुखसाना और सकीना भी इसे काफ़ी अच्छी लगी थी। सिकंदर और इजहान अभी ऑफिस से नहीं आए थे और रही गाजियान की बात, जो दिलावर को तो बहुत पसंद आया था, लेकिन रूही को वो कोई ख़ास पसंद नहीं आया था, जो पहले ही मुलाकात में इसे अच्छा खासा डांट चुका था।
अपने बिल्कुल सामने वाले सोफे पर बैठी गाजियान को मोबाइल में मसरूफ़ देख रूही ने मुंह टेढ़ा करते अपना रुख नेहा की जानिब मोड़ लिया। जबकि गाजियान जो रूही की निगाहें खुद पर महसूस कर चुका था, बिना कोई रिस्पॉन्स ज़ाहिर किए ऐसे ही बैठा रहा। आगा जान को रूही बहुत पसंद आई थी। चंद ही घंटों में नेहा और रूही की तरह वो भी इन्हें बहुत अजीज़ हो गई थी। आगा जान, आपको पता है मैं आप लोगों को बहुत मिस करती थी। मुझे आप सबकी बहुत याद आती थी। अब मैं आप लोगों को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। रूही ने लाड से आगा जान के कंधे पर सर रखा। मैं अब तुम्हें कहीं जाने भी नहीं दूंगा। बहुत रह लिया हमसे दूर परदेस में, अब तुम यहीं हमारे पास ही रहोगी। आगा जान ने भी लाड से बोलते इसके सर पर लब रखे। दिलावर ने मोहब्बत भरी नज़रों और मुस्कुराते लबों से दादा पोती का प्यार देखा। अरे रोहा बेटी कहाँ है, वो नज़र नहीं आई। चाय पीते दिलावर ने सामने बैठी रुखसाना और सकीना की जानिब देखते दरियाफ्त किया। लहजा बेहद अपनायत लिए हुए था। वो अपने कमरे में है, सकीना ने जवाब दिया। रोहा को पता नहीं था कि दिलावर आने वाला है। इस बार आगा जान ने सवाल किया। वो आगा जान, रोहा की तबीयत ठीक नहीं है, हल्का सा बुखार था तो मैंने इसे मेडिसिन दे दी, अभी वो सो रही है, नेहा ने जवाब दिया। तो आगा जान को इसकी फ़िक्र होने लगी। अगर रोहा की तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो हम डॉक्टर को कॉल करते हैं। नहीं आगा जान, मैंने मेडिसिन दे दी थी, अब तो बुखार भी उतर गया होगा। आगा और नेहा की गुफ्तगू को सिरे से इग्नोर किए रुखसाना और सकीना बेगम अपनी अपनी चाय पी रही थी। लूसी मेरी जान, मैं नेक्स्ट वीक वापस आ जाऊंगा, फिर हम दोनों शादी कर लेंगे। प्लीज़ लूसी, बस एक वीक की बात है। आगा जान कभी मेरी शादी इस लड़की से नहीं करवाएंगे। मैं बहुत जल्द तुम्हारे पास वापस आ जाऊंगा। जबकि फ़ोन के दूसरी जानिब से कुछ कहा गया, जिसे सुनकर हैदर के चेहरे के तासुरात कुछ नरम हुए। हाँ मेरी जान, मैं बहुत जल्द वहाँ आऊँगा। I love you so much, Haider ने मुस्कुरा कर कहते फ़ोन बंद किया। वो कल ही कोई मौका देखकर आगा जान से बात करने का इरादा रखता फ्रेश होने के लिए वॉशरूम की जानिब चला गया। रूही जब से रोहा से मिली थी, एल्फी की तरह इसके साथ चिपकी हुई थी। नेहा से भी ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग इसकी रोहा से हो गई थी। रोहा जिसका बुखार अब उतर चुका था, नेहा के लाख मना करने के बावजूद किचन में खड़ी सबके लिए रात का खाना बना रही थी।
रूही ने भी इसे काम करने से मना किया था, लेकिन इसका कहना था अगर वो फ्री रही तो ज़्यादा बीमार हो जाएगी। बहुत सारी सोचें इसे परेशान किए हुए थी, जिन्हें सोच सोच कर वो बीमार होने से बेहतर अपने दिमाग को दूसरी जगह मसरूफ़ रखकर इन सब सोचों से छुटकारा हासिल करना चाहती थी। रोहा आपी, सिकंदर भाई और इजहान भाई ऑफिस से कब आएंगे? मुझे इनसे भी मिलना है। पता नहीं गुड़िया, कभी जल्दी आ जाते हैं और कभी लेट, पक्का नहीं बता सकती, रोहा ने खाना बनाते हुए बताया। अच्छा आपी, मेरे दोनों भाइयों में से ज़्यादा कौन सा प्यारा प्यारा है, सिकंदर भाई या अजान भाई? अचानक रोहा के जहन में अजान का सरापा लहराया। इसकी गुस्से से भरी खौफनाक आंखें, जिसे ख्यालों में देखकर रोहा का नन्हा सा दिल कांप उठा था। सिकंदर भाई, इजहान भाई, नेहा और रोहा ने एक साथ जवाब दिया, जिस पर रूही ने हैरत से दोनों की जानिब देखा। फिर रोहा और नेहा ने एक दूसरे की जानिब देखा, जिस पर तीनों का कहकहा बेसाख्ता था। वैसे मेरे भाई ज़्यादा अच्छे हैं, नेहा ने मुस्कुराते हुए कहा। अब ये तो मिलकर पता चलेगा ज़्यादा कौन अच्छा है, रूही ने भी मुस्कुराते कहा। वैसे रूही, तुम गाजियान भाई से तो मिल चुकी हो, वो तुम्हें कैसे लगे? नेहा ने पास रखा टमाटर का पीस उठाकर मुंह में रखते पूछा। एक नंबर का खड़ूस, रूही के इंकशाफ पर रोहा और नेहा ने एक साथ रूही की जानिब देखा। पता है, मैंने इन्हें इतने खलूस से सलाम किया और इन्होंने मेरे सलाम तक का जवाब नहीं दिया, और जब मैंने इनसे बात करने की कोशिश की तो इन्होंने मुझे इग्नोर कर दिया और मेरी इंसल्ट भी की। रूही का लहजा गाजियान की बातों को याद करता तल्ख हुआ। जबकि किचन के दरवाजे पर खड़ी गाजियान ने इसके अपने बारे में ख्यालात जानकर सर झटकते हुए रोहा को मुखातिब किया। रोहा, एक कप कॉफ़ी बना दो, और बिना रूही की जानिब देखता वहाँ से चला गया। तो जनाब कॉफ़ी पीते हैं इसलिए कड़वे हैं। मैं भी सोचूं जिसकी बहन इतनी स्वीट है इसका भाई करेले की तरह कड़वा कैसे हो सकता है, लेकिन ये सब कॉफ़ी का कमाल है। रूही दोनों की जानिब देखती तेज़ी से बोली, जिस पर दोनों मुस्कुरा दी।
आगा जान, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। आगा जान जो अब सोने की तैयारी कर रही थी, रात के बारह बजे इजहान को अपने कमरे में देख हैरान हुए। इजहान को पैंट कोट सूट में देख वो समझ गए थे कि इजहान अभी ऑफिस से आया था और शायद सीधा इनके पास ही आया था। वो सीधे होकर बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठे। आगा जान, आपने मेरे और रोहा के बारे में क्या सोचा? इनके पास बेड पर बैठते वो अपने मतलब की बात पर आया। इजहान, ये बात रोहा के इनकार पर ख़त्म हो चुकी है। रोहा हैदर की मंगेतर है। वो इसे समझाने वाले अंदाज में बोले, मुझे परवाह नहीं। वो लापरवाही से बोला, देखो इजहान, ये हमारे दरमियान तय पाया था। अगर रोहा तुम्हारे साथ शादी से इनकार करती है तो तुम वैसा ही करोगे जैसा मैं कहूँगा। और वैसे भी मैं अपनी ज़बान से नहीं फिर सकता। मैंने दिलावर को ज़ुबान दी थी कि रोहा इसकी बहू बनेगी और मैं सकीना के भाई को भी ज़ुबान दे चुका हूँ कि फारिया तुम्हारी दुल्हन बनेगी। तो ये आपका आखिरी फैसला है। इजहान ने ज़ब्त से सुर्ख हुई आंखों से इनकी जानिब देखा। आगा जान ने असाबत में सर हिलाया। तो फिर ठीक है, अब वैसा ही होगा जैसे आप चाहते हैं। इजहान पुरइसरार सा मुस्कुराता इनके हाथों को लबों से चूमता वहाँ से उठ गया, जबकि आगा जान इसके लबों पर फैली मुस्कुराहट को देखते कुछ पुरसुकून हुए। इजहान के इतनी जल्दी मान जाने की इन्हें उम्मीद नहीं थी, लेकिन इसके चेहरे की चमक और लबों पर सजी मुस्कुराहट को देखते वो पुरसुकून हुए थे। सकीना बेगम हाथ में खाने की ट्रे पकड़े इजहान के कमरे में दाखिल हुई तो कमरा खाली था, जबकि वाशरूम से पानी गिरने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। सकीना बेगम खाने की ट्रे टेबल पर रखती इजहान के उतारे के शूज़ उठाकर इसकी सही जगह रखती, कोट को बेड से उठाती, ड्रेसिंग रूम में रखती, इसकी छोटी छोटी चीज़ें समेटने के बाद सोफे पर आकर बैठी। जब इजहान फ्रेश सा टावल से सर को साफ करता बाहर निकला और सामने सकीना बेगम सोफे पर बैठा देखा, हल्का सा मुस्कुराया। मामा आप अभी तक उठी हुई हैं? इजहान टावल बेड पर रखता, इनके करीब सोफे पर बैठता, इनकी पेशानी चूम गया। जब तक तुम घर नहीं आते मुझे सुकून कहाँ आता है?
सकीना बेगम ने भी अपने हुबरू बेटे की पेशानी को चूमा। लेकिन मामा, आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती, ऐसे में आपका इतनी देर तक जागते रहना अच्छा नहीं। और खाना लाने की क्या ज़रूरत थी? मुझे कुछ खास भूख नहीं थी। ऐसे कैसे भूख नहीं थी? सुबह नाश्ता भी तुमने अच्छे से नहीं किया, और जहाँ तक मैं जानती हूँ दोपहर को भी तुमने नहीं कुछ खाया होगा। चलो अब जल्दी से खा लो। खाने की ट्रे इसके सामने करती थोड़ा सख्ती से गोया हुई। मामा, मुझे अच्छा नहीं लगता आप मेरे लिए जागती रहती हैं। इजहान ना चाहते हुए भी खाना खाने लगा। वो अपनी परेशानी में अपनी माँ की ज़ात को तकलीफ़ नहीं पहुँचा सकता था। बस थोड़े दिन की बात है, तुम्हारी बीवी आ जाएगी, फिर मैं ये ड्यूटी छोड़ दूँगी। फिर मुझे तुम्हारी टेंशन नहीं होगी, क्योंकि तुम्हारी टेंशन करने वाली कोई और जो आ जाएगी। सकीना बेगम के मीठे तंज पर इजहान ने सपाट नज़रों से इनकी जानिब देखा, जिनकी आंखों में ढूंढने से भी सकीना को कोई खुशी दिखाई नहीं दी। ऐसे क्या देख रही हो? मुझे आगा जान ने बताया है, और अब तो भाई साहब से भी बात हो चुकी है। बहुत जल्द शादी की डेट रखी जाएगी। इजहान की नज़रों को खुद पर जमा देख सकीना ने तफसील बताई। सकीना इजहान की पसंदीदगी से अच्छे से वाकिफ़ थी, लेकिन इसे खुशी थी कि रोहा ने इनकार कर दिया, वरना वो अच्छे से इसे सबक सिखाने का इरादा रखती थी। वो खुश थी कि इसकी लाडली भतीजी इसके बेटे की दुल्हन बन रही थी। बस खा लिया मैंने खाना, दोनों वाले बमुश्किल हलक से नीचे उतारती। वो कहता बिना सकीना से कुछ कहे ड्रेसिंग के ड्रा में रखा सिगरेट का पैकेट और लाइटर उठाकर वो बैल्कनी की तरफ जाता दरवाजे ज़ोर से बंद कर गया। पीछे सकीना अपने बेटे के उदास चेहरे को देखकर सारा मामला समझ चुकी थी, लेकिन दिल से मुतमिन थी कि इनकी भतीजी सब ठीक कर देगी। आज संडे होने की वजह से सभी अफराद घर पर ही मौजूद थे और आज धूप भी बाकी दिनों की निस्बत काफ़ी अच्छी निकली हुई थी। सभी अफराद बाहर लॉन में महफिल लगाए बैठे थे, जबकि नेहा, रोहा और रूही मिलकर सबके लिए चाय बना रही थी। आज इतने दिनों बाद सब इकट्ठे होकर बैठे थे। हैदर जब से आया था अपने कमरे में ही रहता था, इसे किसी से कोई मतलब ना था। यहाँ तक दिलावर और रूही को भी इसने मुखातिब करना छोड़ दिया था, जबकि आज दिलावर के सख्ती से कहने पर वो सबके साथ लॉन में बैठा था, जबकि शक्ल पर बेजारियत साफ वाज़ेह थी, जिसे आगा जान के साथ सिकंदर, इजहान और गाजियान ने भी नोट किया था।
गाजियान को तो अपना ये कज़न ज़रा अच्छा नहीं लगता था। भाई जब से आया था कमरे में बंद था, जबकि बहन तेज़ तेज़ ज़बान चलाती सब पर प्यार निछावर करती फिर रही थी। सब अपनी अपनी बातों में ही लगे थे जब वो तीनों हाथों में ट्रे थामे वहाँ आई। लो भाई, चाय भी आ गई। हैदर जो अपने फ़ोन में मसरूफ़ था, दिलावर की आवाज़ पर इसने नज़रें उठाकर सामने देखा, जहाँ रूही के बिल्कुल साथ चलती रोहा को हाथ में ट्रे लाते देख हैदर की आंखें इसकी खूबसूरती को देख साकत हो गई। पिंक शलवार कमीज़ में इसका चेहरा भी पिंक लग रहा था, जबकि सर को अच्छी तरह दुपट्टे से कवर करने के बावजूद इसके बाल खुले होने की वजह से इस दुपट्टे से भी नज़र आ रही थी। आंखों में काजल, जबकि लबों पर हल्का पिंक कलर का लिप ग्लॉस लगाए वो नहायत खूबसूरत लग रही थी। इजहान, जिसकी नज़रें भी रोहा पर टिकी हुई थी, अचानक इसकी नज़र थोड़े फासले पर बैठे हैदर पर पड़ी, जो रोहा को ही यकटक देख रहा था। इजहान की आंखें पल में लहू हुई, रगें गुस्से से फूल गई। इसने गुस्से से ज़ोर से मुट्ठियाँ भींची और रोहा की जानिब देखा, जो मुस्कुराती हुई आगा जान को चाय पकड़ा रही थी। इसकी मुस्कुराहट पर जहां वो दिल हार बैठा था, वहां हैदर क्या चीज़ था। इसे हैदर के साथ साथ रोहा पर भी गुस्सा आया, जो आगे पीछे तो कभी इतना तैयार नहीं हुई थी, जबकि आज तो तैयार होने का रिकॉर्ड तोड़ दिया था बकौल इजहान की सोच के, जबकि वो बेचारी तो बराए नाम का ही तैयार हुई थी। तुम्हें किसने कहा था चाय बनाने को? इजहान की हद जब ख़त्म हुई, वो अपनी जगह से खड़ा होता गुस्से से चिल्लाया, जहां बाकी सब जो खुश गप्पों में मसरूफ़ थे चौंक कर इसकी जानिब मुतवज्जा हुए, जबकि हैदर जो तफसीली रोहा का जायज़ा ले रहा था, बल्कि ये कहना दुरुस्त होगा आंखें सेक रहा था। इजहान के चिल्लाने पर हड़बड़ा कर नज़रें रोहा से हटाते इजहान को देखने लगा। रोहा ने शिकायती नज़रों से इजहान की जानिब देखा, जो इसे जलील करने का एक मौका भी हाथ से नहीं जाने देता था। मैंने कुछ पूछा है, किसने तुमसे बोला चाय बनाने को? और आज कोई ख़ास दिन था जो इतनी तैयार हुई हो? इजहान चलता इसके पास आया, जो टेबल के पास खड़ी सबको चाय पकड़ा रही थी। मदद तलब नज़रों से आगा जान की तरफ देखा, जबकि नेहा और रूही डरकर पीछे आगा जान के पास चली गई थी। इजहान, बिहेव योरसेल्फ, ये आप किस तरह रोहा से बात कर रही है? और रोहा को हमने चाय बनाने को कहा था। आगा जान आगे बढ़ते रोहा को अपने हसार में लेते इजहान की जानिब देखते दबे दबे गुस्से से बोले।
जबकि वहाँ मौजूद दिलावर और हैदर समेत रूही भी मामला समझने की कोशिश कर रही थी। इजहान इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रही हो? यहाँ सब अपने ही तो हैं। सिकंदर ने इसके कंधे पर हाथ रखा, जिसे इजहान ने सुर्ख आंखों से देखा। सिकंदर ने आज पहली बार इजहान को इतने गुस्से में देखा था। हाँ इजहान बेटा, इसमें गुस्सा होने वाली क्या बात है? लड़कियों को थोड़ा बहुत तो तैयार रहना ही चाहिए। मैंने ही रोहा को तैयार होने का बोला था। अपने कमरे में रह रहकर मुरझा सी गई थी। सकीना ने मुस्कुराते इजहान की जानिब देखते कहा, जबकि सच तो ये था, वो हैदर का सामना रोहा से करवाना चाहती थी, क्योंकि जब से हैदर आया था, वो भी अपने कमरे में ही रहता था, जिसे देखकर सकीना को कुछ तो गड़बड़ का एहसास हो रहा था। इसलिए इन्होंने रोहा को तैयार होकर बाहर सबके लिए चाय लाने का बोला था, ताकि हैदर एक बार रोहा को देख लेता। इन्हें पूरा यकीन था, हैदर एक बार रोहा को देखने के बाद इससे शादी से इनकार नहीं करेगा और हैदर को यूं मुबहत होकर रोहा को देखता देखकर इन्हें कहीं ना कहीं अपना प्लान कामयाब होता दिखाई दे रहा था। इजहान अपने गुस्से को अपने अंदर ही दबाता आगा जान के साथ लगी रोहा पर एक नज़र डालता वहाँ से चला गया, वरना अगर मज़ीद वहाँ रहता तो गुस्से से सबको नुकसान पहुँचाता। इजहान घर की लड़कियों के मामले में थोड़ा सख्त है, इसे लड़कियों का बिला वजह सजना संवरना पसंद नहीं। सकीना मुस्कुराती दिलावर और हैदर की जानिब देखती कहते हुए रुखसाना के साथ जाकर बैठ गई। दिलावर ने बात को समझते हाँ में सर हिलाया, वरना तो कुछ और ही सोच इनके दिमाग में आई थी, जबकि हैदर को इजहान का लहजा हरगिज़ पसंद नहीं आया था। चाय का कप लबों से लगाते इसने एक बार फिर रूही और नेहा के साथ बैठी रोहा को अपनी नज़रों के हसार में लिया। इसे अंदाज़ा नहीं था रोहा इतनी खूबसूरत होगी। रोहा की खूबसूरती को देखकर इसका ईमान डिगमगाया। कल जो इतने इतने बड़े दावे कर रहा था कि शादी से इनकार कर देगा, अब रोहा की खूबसूरती के आगे दरे के दरे रह गए थे। खुद को किसी की नज़रों के हसार में महसूस करते रोहा ने इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाई तो हैदर को खुद की जानिब देखता पाकर इसकी आंखें शर्म से झुकी, जबकि दूसरी जानिब इसकी शर्म से आंखें झुकाने पर हैदर के लब हल्के से मुस्कुराए। आग का शोला बना वो अपने कमरे में दाखिल हुआ, अपना गुस्सा बेजान चीज़ों पर निकालने लगा। ड्रेसिंग की सारी चीज़ें पल में फर्श की जीनत बना गया। इसका दिल कर रहा था हैदर की आंखें नोच ली, जिन आंखों ने जिन आंखों से इसने इसकी मोहब्बत, इसकी ज़िंदगी को देखा था। कमरे का हशर बिगाड़ने के बाद भी जब इसका गुस्सा किसी सूरत कम ना हुआ था, साइड टेबल के ड्रॉ से सिगरेट का पैकेट और लाइटर उठाकर बालकनी की जानिब बढ़ा। सिगरेट फूंकते इसकी नज़र लॉन में बैठी रोहा पर ही टिकी हुई थी। हैदर को इसकी जानिब देखता देखकर इसका इश्तियाल कम होने की बजाय मज़ीद बढ़ रहा था। लेकिन जब रोहा ने इसकी जानिब देखकर नज़रें झुकाई थी, वही इजहान खान के गुस्से की इंतहा हुई थी। हाथ में पकड़े जलते सिगरेट को हाथ में मसलते इसने पल में एक फैसला किया था, जबकि रोहा को तो वो इस गुस्ताखी का अच्छा खासा सबक सिखाने का इरादा बाँध चुका था।